नमस्कार, मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आधुनिक hindi के महाकवि श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित महाकाव्य कामायनी के चिंता सर्ग से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में अब मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। और देखिए, अब मनु और प्रकृति दोनों का इतना बढ़िया शब्द चित्र प्रस्तुत करते हैं कवि। देखेंगे सबसे पहले पद और पद के साथ साथ व्याख्या भी देखेंगे। उसी तपस्वी से लंबे थे देवदारू दो चार खड़े हुए, हिम-धवल जैसे पत्थर बनकर ठिठुर रहे अड़े। देखिए <clears throat> पहले शब्दार्थ देखेंगे। हिम-धवल अर्थात बर्फ से और बर्फ के समान श्वेत वर्ण के। देखिए अब इसका कवि यहाँ मनु के आसपास से स्थित जो जगह कैसे हैं, कवि उस स्थल का मतलब जहाँ मनु बैठे हैं शब्द चित्र उपस्थित करें। शब्द चित्र कैसे, देखिए वो कहते हैं उस तपस्वी से लंबे थे देवदारु <clears throat> दो चार कड़े हुई हिम धवल जैसे पत्थर बनकर ठिठुर रहे अड़ कहते हैं। मतलब जिस प्रकार, मतलब उस पुरुष का शरीर, मतलब मनु का शरीर बहुत लंबा था, मतलब एकदम देव पुरुष है, इसलिए देव देवों का अंतिम माना जाता, मतलब एकदम लंबा था। वैसे ही दो चार लंबे लंबे देवदारू वृक्ष <clears throat> उसके आसपास खड़े थे। देखिए अब तक क्या है, पूरा पानी ही पानी। अब पानी कम होने की वजह से, क्योंकि कभी बता रहे, क्योंकि अब देवदारू वृक्ष भी दिख रहे हैं, चारों तरफ बर्फ लगी होने से वे भी बर्फ की ही भांति सफेद ही उतनी हवा चलने पर भी वे तनिक भी हिल-डुल नहीं रहे थे। यहाँ देखिए कवि का शब्द चित्र देखिए, इतना अच्छा लगता है। दो देवदार वृक्ष तो है, लेकिन बर्फ की वजह से एकदम हिमधवल, मतलब बर्फ जैसे ही दिख रहे। कैसे हैं देखिए, ऐसे निश्चल ये मानो पत्थर बनकर अड़ गए हों या सर्दी में अकड़ गए हों। यहाँ मनु का मन जिस प्रकार एकदम सुन पड़ा, मतलब कोई विचार नहीं, कुछ नहीं, मतलब ऐसे सुन पड़ा। यहाँ जिस प्रकार एकदम ऐसे ही पड़ा हुआ था, यहाँ मनु जैसे, यहाँ प्रकृति के माध्यम से मनु का मन की स्थिति भी कवि बता रहे हैं। देखिए इतना बहुत बढ़िया बात है। मनु मतलब मनु का शरीर लंबा था, वैसे ही दो चार लंबे लंबे देवदारू वृक्ष उसके आसपास खड़े थे। चारों तरफ बर्फ लगी होने से वे भी बर्फ की ही बांधती, एकदम सफ़ेद सफ़ेद हो, उतनी हवा चलने पर भी वे तनिक भी हिल डुल नहीं कुछ रहती, एकदम निश्चल, मानो पत्थर बनकर, पत्थर तो हम सब जानते, पत्थर बनकर अड़ गए हों या सर्दी में अकड़ गए हों। यहाँ देखिए अब इस पद की विशेषताएं देखेंगे। शिखर पर केवल दो चार वृक्षों की सत्ता से कवि सूचित ये करना चाहते हैं कि प्रलय में शेष सृष्टि के साथ साथ उस पर्वत की वन्य संपत्ति भी विनष्ट हो गई। मतलब एक बहुत पेड़ रहना चाहिए, लेकिन अब दो ही बचे हैं। जैसे मनु प्रलय किसी प्र, जिस प्रकार मनु इतने प्रलय के बाद भी बच गए हैं, इसी प्रकार वे वृक्ष भी जैसे बच गए थे। इससे मनु और वृक्षों की दृढ़ता और अजेयता समान रूप से ध्वनित की है। इस प्रकार मनु से वृक्षों की लंबाई की तुलना करके मनु लंबाई सूचित किया है। और दूसरी विशेषता देखें, वृक्ष, पत्ते आदि बहुत समय तक पानी में पड़े रहकर बाद में पत्थर बन जाते हैं, भौतिक विज्ञान का सिद्धांत है। पुनः उनके सर्दी में अकड़ जाने की कल्पना से उनमें सजीवता भी संभावना की है। और इसमें देवदारू के वृक्षों की तुलना तपस्वी से मतलब मनु से करने के कारण यहाँ प्रतीप अलंकार है। हिम धवल के अर्ध होने से श्लेष व उपमा है। पत्थर बनकर में हेतुत्प्रेक्षा है। तो टिटुर में देखिए, टिटुरे में मानवीकरण अलंकार है। सा ता द ला की आवृत्ति से तथा टिटुरे मूर्धन्य के कारण श्रुति व वृत्ति अनुप्रास भी इसमें दर्शाया गया है। बहुत बहुत धन्यवाद।